नमस्कार, खबरों का पंचनामा में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अंशिका। हम लेकर आए हैं देश दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिनके विश्लेषण के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं CAPITAL TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
सबसे पहले रुख करते हैं हेडलाइंस का। rahul gandhi को Surat court से बड़ा झटका, मोदी सरनेम मामले में सजा बरकरार, अब हाई कोर्ट का रुख करेगी Congress. Gautam adani ने Sharad Pawar से बंद कमरे में की गुप्त मुलाकात, दो घंटे तक हुई बातचीत। Hindenburg विवाद पर अडानी को पवार का मिला था सपोर्ट। London जाने की फिराक में थी अमृतपाल की पत्नी किरणदीप, Amritsar airport से हिरासत में लिया, इमिग्रेशन डिपार्टमेंट ने की पूछताछ। कर्नाटक विधानसभा चुनाव में माफिया अतीक की एंट्री, डॉन के दोस्त इमरान प्रतापगढ़ी को Congress ने बनाया स्टार प्रचारक, BJP ने साधा निशाना। भारत यात्रा पर आएंगे Pakistan के विदेश मंत्री बिलावल भुट्टो, SCO की बैठक में होंगे शामिल। नवाज शरीफ के बाद किसी पाक नेता का पहला दौरा। आज की पहली खबर में बात करेंगे rahul gandhi को कोर्ट से लगे झटके की। मानहानि मामले में राहुल की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही हैं, क्योंकि अब उन्हें सूरत की सेशन कोर्ट से बड़ा झटका लगा है। कोर्ट ने राहुल की उस अर्जी को खारिज कर दिया है जिसमें उन्होंने मोदी सरनेम को लेकर मानहानि के मामले में मिली सजा पर रोक लगाने की मांग की थी। Congress अब सेशन कोर्ट के इस फैसले के खिलाफ हाई कोर्ट का रुख करेगी, जहां फिर राहुल अपनी सजा पर रोक लगाए जाने की अपील करेंगे। डॉक्टर साहब, एक बड़ा झटका राहुल को यहां लगा।
देखिए, झटका लगना ही है, क्योंकि आप अपनी गलती स्वीकार नहीं करना चाहते। आपको लगता है कि आपने जो बातें कही वो बिल्कुल सही है। आपने ये कह दिया कि जो जितने चोर हैं उनके सरनाम मोदी क्यों हैं, मतलब आपने सारे मोदी को आपने चोर कह दिया। ये किसी भी सभ्य समाज में किसी भी वर्ग को, किसी भी समुदाय को, जाति विशेष को आप इस तरीके से नहीं कह सकते। ये अधिकार किसी के पास नहीं है। खैर, पॉलिटिकल रैली थी, आपके मुंह से ये बातें निकल गई। कोर्ट में आपसे बार-बार कहा जा रहा है कि आप ये कह दें कि भाई आपकी ये, ये इंटेंशन नहीं था, गलती से निकल गया मुंह से, खत्म हो जाएगी बात। लेकिन आप अगर जिद पे अड़े रहोगे तो कोई काम नहीं आने वाला।
अभी तो सांसदी गई, घर गया और ये रवैया बरकरार रहा तो आठ साल के लिए राजनीति से आप बाहर हो जाएंगे। न 2024 में चुनाव लड़ पाएंगे, न 2029 में चुनाव लड़ पाएंगे। आपका पॉलिटिकल करियर चौपट हो जाएगा। और हाईकोर्ट में जाने से कोई फायदा है नहीं, क्योंकि हाईकोर्ट में भी आपसे यही पूछा जाएगा, आपने जानबूझ के किया, गलती से चीजें हुई, गलती तो माननी पड़ेगी, माफी मांग ले, मामला खत्म हो जाएगा। लेकिन कुछ बेवकूफों ने राहुल के कान में यह समझा दिया कि ये बड़ा बढ़िया डायलॉग है कि मैं गांधी हूं, सावरकर नहीं, जो मैं माफी मांग लूं। तो आप तो ठीक से ना गांधी हो ना ठीक से सावरकर हो। माफी आप नहीं मांगेंगे तो जो फैसला लोअर कोर्ट और सेशन कोर्ट में हुआ है, यही फैसला हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में भी होगा।
जी बिल्कुल। मानहानि मामले में राहुल की सजा को पहले कांग्रेस ने BJP के खिलाफ मुद्दा बनाया, अब राहुल को ही कोर्ट से बड़ा झटका लग गया और कांग्रेस नेता की याचिका को खारिज कर दिया गया है। वहीं आज अडानी ग्रुप के चेयरमैन Gautam adani ने एनसीपी चीफ Sharad Pawar के घर जाकर उनसे मुलाकात की। दोनों के बीच करीब दो घंटे तक मीटिंग चली। पवार और अडानी की ये मीटिंग उस वक्त हुई है जब महाविकास अघाड़ी में शामिल कांग्रेस और पूरा विपक्ष लगातार अडानी Hindenburg मामले में JPC की मांग पर अड़े हैं और एनसीपी इस पर जांच के समर्थन में नहीं है। हाल में Sharad Pawar ने अडानी का बचाव करते हुए कहा था कि कुछ विदेशी संस्थाएं उन्हें निशाना बना रही हैं और अब पवार से अडानी की मुलाकात ने कांग्रेस पार्टी में खलबली मचा दी है। डॉक्टर साहब, क्या कुछ मायने हैं इस मुलाकात के?
मायने बिल्कुल साफ है, rahul gandhi के साथ Sharad Pawar नहीं है, विपक्ष में फूट पड़ चुकी है। सवेरे सवेरे मीटिंग से पहले ही rahul gandhi वही डफली वही राग वो बजाना चालू कर देते हैं Twitter के ऊपर। पोर्ट किसका, सेठ का, रेल किसकी, सेठ की, हवाई जहाज किसका, सेठ का, और सेठ किसका, तो राजा का। तो आप अडानी अडानी का डफली बजाते रहे। और ये जो विपक्षी एकता की बात हो रही थी, इसके सबसे बड़े लीडर Sharad Pawar, जिसकी वजह से ही अगर विपक्ष में कोई एकता होती है तो there is only one person विपक्ष के खेमे में जो दस लोगों को इकट्ठा करके अपनी बातें मनवा सकता है, वो है Sharad Pawar. वो उस अडानी के साथ दो-दो घंटे तक मीटिंग कर रहे हैं। rahul gandhi को राजनीति नहीं करने आती। आप JPC JPC करते रह गए, आपका सबसे बड़ा लीडर विपक्ष का वो आपसे दूर चला गया, वो अकेले नहीं हैं, ये बात भी आप समझ लीजिए। जहां Sharad Pawar होंगे वहीं नीतीश कुमार खड़े हो जाएंगे, वहीं ममता बनर्जी खड़ी हो जाएंगी, वहीं शिवसेना को खड़ा होना पड़ेगा।
दिक्कत यह है कि rahul gandhi एक जिद्दी किस्म के व्यक्तित्व हैं। जिद में उनको चढ़ गया है कि भाई अडानी अडानी करना है। इतनी सारी बातें बता दी गई कि भाई JPC की मांग के चक्कर में आपने पूरा बजट सेशन खत्म कर दिया। JPC अगर कर भी दिया गया होता उससे क्या फायदा होता? वहां तो बहुमत BJP वालों की होती, वहां फैसला आपके पक्ष में नहीं आता, लेकिन फिर भी आपको उसके ऊपर राजनीति करनी है तो ये बैकफायर किया है। Sharad pawar ओपनली अडानी से दो-दो घंटे तक मीटिंग कर रहे हैं। इसका मतलब बिल्कुल साफ है कि विपक्ष की करीब दर्जन पार्टी वो rahul gandhi के इस अडानी के खिलाफ जो वो मुहिम चला रहे हैं उनके साथ ये लोग नहीं हैं।
जी बिल्कुल, अडानी पवार की इस मीटिंग के बाद Congress और एनसीपी में खटास पैदा हो सकती है, क्योंकि Sharad pawar अडानी का विरोध नहीं कर रहे और Congress हाथ धोकर अडानी के पीछे पड़ी है। अगली खबर में बात करेंगे पुलिस के हत्थे चढ़ी अमृतपाल की पत्नी की। भगौड़े अमृतपाल को भले ही पंजाब पुलिस अब तक पकड़ नहीं पाई है, लेकिन इस बीच भगौड़े की पत्नी kirandeep kaur को पुलिस ने Amritsar airport से हिरासत में ले लिया है, जहां उससे अधिकारियों ने पूछताछ की। भगौड़े की पत्नी London भागने की फिराक में थी। kirandeep kaur बर्मिंघम जाने के लिए अपने परिजनों के साथ एयरपोर्ट पहुंची थी। उसने इमिग्रेशन काउंटर को सूचना दी तो लुकआउट सर्कुलर होने के कारण इमिग्रेशन ने उसे यात्रा करने से रोका और फिर उसे हिरासत में ले लिया गया। डॉक्टर साहब, क्या कुछ पूछताछ में सामने आया?
देखिए, ये जो अमृतपाल की पत्नी है वो पिछले फरवरी में ही शादी हुई है और दिक्कत क्या है कि ये बब्बर खालसा आतंकी संगठन की फंड रेजर है। ये London में बैठ के खालिस्तानियों के लिए काम किया करती थी। शादी कब हुई, कैसे हुई, इसके ऊपर भी कई सारी थ्योरीज हैं कि ये तो दुबई में था, ये मोहतरमा London में थी, बब्बर खालसा के लिए काम करी। बब्बर खालसा क्या है? ये आईएसआई का एक स्टूज है, ये Pakistan का दलाल संगठन है, उसके लिए ये काम कर रही थी। अब बताया ये जा रहा है कि वो जो दीप संधू था, वारिस पंजाब दा, उसका जो हेड, उसकी मौत होती है, वो भी संदिग्ध है और उसके बाद इसे दुबई से पिक किया जाता है और इसको चीफ बनाया जाता है और आईएसआई इस महिला को इसके पास भेज के इसके लिए शादी करवा देती है। दिक्कत सिर्फ इतनी नहीं है, 35 करोड़ रुपए विदेश से आए हैं, ये इन्वेस्टिगेशन बता रहा है। अब अचानक से ये एयरपोर्ट से भाग रही थी, पकड़ी गई। सवाल अरविंद केजरीवाल और भगवंत मान से है। पत्नी और परिवार के लोग London भाग रहे हैं, तो क्या ये अमृतपाल London पहुंच चुका है?
एक व्यक्ति को ढूंढने में महीनों बीत गए और पंजाब पुलिस उसे पकड़ नहीं पाई। उसका ड्राइवर पकड़ा गया, गाड़ी सीज हो गई, दोस्त पकड़े गए, सारे लोग पकड़े जा रहे हैं, अमृतपाल छूट जा रहा है। तो ये खालिस्तानियों के साथ ये इतना नरमी से पेश किस तरीके से लोग आ रहे हैं? ये तो इमिग्रेशन राज्य सरकार के हाथ में नहीं होता, इसलिए पकड़ी गई। वो अपने गांव से एयरपोर्ट तक पहुंची, पूरा परिवार को तो नजरबंद करके रखा हुआ है। तो ये पुलिस वाले क्या कर रहे हैं? इमिग्रेशन के पकड़ने के बजाय वहां तो पंजाब पुलिस को पहले ही इनको पकड़ लेना चाहिए था। तो आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि पंजाब की सरकार, ये आम आदमी पार्टी किस तरीके से इस तरह के खालिस्तानी एलिमेंट्स के साथ बड़ा ही नरम रुख अपना रही है।
जी बिल्कुल, अमृतपाल को पकड़ पाने में पंजाब पुलिस पूरी तरह नाकाम रही और इस बीच अब उसकी पत्नी को हिरासत में लिए जाने के बाद उससे पूछताछ की गई, जिसमें कई बड़े राज सामने आने की आशंका जताई गई है। आगे बात करते हैं कांग्रेस सांसद के साथ माफिया अतीक के संबंधों की। माफिया डॉन अतीक अहमद के साथ कांग्रेस सांसद इमरान प्रतापगढ़ी के संबंधों पर सवाल खड़े किए जा रहे हैं। ये सवाल एक वायरल फोटो के बाद गहरा गए हैं। इस वायरल फोटो में कांग्रेस सांसद माफिया अतीक अहमद और अशरफ के साथ नजर आ रहे हैं। 22 अप्रैल 2015 को यह तस्वीर इमरान प्रतापगढ़ी ने अपने सोशल मीडिया हैंडल पर शेयर की थी। अब उसका स्क्रीनशॉट वायरल हो रहा है। आपको बता दें कि कांग्रेस सांसद इन दिनों कर्नाटक विधानसभा चुनाव प्रचार मैदान में उतरे हैं, जहां उनके बयानों की काफी चर्चा हो रही है। डॉक्टर साहब, लगातार इस फोटो को लेकर BJP Congress पर हमलावर है।
भाई कांग्रेस पार्टी दिलाएगी भारत रत्न अतीक अहमद को, यही दिन देखने को मिल गए थे। इलाहाबाद का एक काउंसलर कैंडिडेट भारत रत्न दिलवाना चाह रहा है, शहीद का दर्जा दिलवाना चाह रहा है, उसकी कब्र के ऊपर उसने भारत का झंडा रख दिया, आपने छोटे मोटे कार्यकर्ता को बाहर निकाल दिया। ये इमरान प्रतापगढ़ी, ये व्यक्ति तो गाली गलौज की भाषा में सबसे आगे है, ये हिंसा भड़काने में नंबर वन है, दंगा भड़काना चाहता है। और तस्वीरें नहीं आई हैं सिर्फ, अब तो वीडियोस आ गए हैं जिसमें ये मंच शेयर भी कर रहा है और माइक पे ये कह रहा है कि अतीक अहमद इसका बाप की तरह है, गुरु है, और जो कद अतीक अहमद का है पूरी दुनिया में किसी की उतना कद नहीं हुआ है। तो ये भी भारत रत्न दिलवा रहा है। भाई सर्वोच्च पद तो भारत रत्न ही है और ये कह रहा है कि सबसे ऊंचा कद है।
इस इमरान प्रतापगढ़ी की वजह से Congress में फूट पड़ी थी। rahul gandhi को जवाब देना होगा कि एक गुंडे के दलाल को तुमने संसद भेज दिया। भाई क्या कमी रह गई थी कपिल सिब्बल में, गुलाम नबी आजाद में? इतने बड़े बड़े कद्दावर लीडर को छोड़ के rahul gandhi ने ये एक गुंडे बदमाश, उसके उसके ऊपर कसीदा कसने वाला, उसके ऊपर शायरी करने वाला एक भांड को आपने राज्यसभा भेज दिया। और इतना ही नहीं, अब आपने उसे कर्नाटक में स्टार प्रचारक बना करके भेजा है। तो कितनी बार गलतियों को माफ किया जाए। ये rahul gandhi, प्रियंका वाड्रा, ये एक यूपी में एक मुस्लिम लीडर था, बोटी बोटी मोदी का कर देंगे, उसको तुमने पार्टी के अंदर बड़े ओहदे दिए, अब तो पार्टी छोड़ के चला गया समाजवादी पार्टी में। तो उसी तरीके से आप दूसरी इस तरह की गलती किए हैं। अगर rahul gandhi और Congress पार्टी अतीक के इस दलाल को पार्टी से बाहर नहीं करती है तो ये माना जाएगा कि ये Congress पार्टी की रणनीति है कि गुंडों के साथ हाथ मिलाकर चुनाव लड़ना।
जी बिल्कुल, अतीक और अशरफ के साथ फोटो, दोनों की शान में कसीदों को लेकर भाजपा ने इमरान प्रतापगढ़ी और Congress को सवालों के घेरे में ला दिया है। आज की आखिरी खबर में बात करेंगे मोदी के सामने घुटने टेक चुके Pakistan की। Pakistan के विदेश मंत्री बिलावल भुट्टो भारत यात्रा पर आएंगे। बिलावल की ये यात्रा अगले महीने की शुरुआत में 4 से 5 मई को होगी। साल 2014 में तत्कालीन प्रधानमंत्री नवाज शरीफ के बाद ये किसी सत्तारूढ़ पाकिस्तानी नेता की पहली भारत यात्रा होगी। आपको बता दें कि 4 से 5 मई को भारत में चीन की अगुवाई वाले शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन यानी SCO की बैठक होगी। पहले इस ऑर्गेनाइजेशन में चीन, रूस, कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, किर्गिस्तान और तजाकिस्तान शामिल थे। बाद में इसमें भारत और Pakistan भी शामिल हो गए। डॉक्टर साहब, पहले तो Pakistan ने इसकी निंदा की थी, Pakistan ने आलोचना की थी और अब Pakistan खुद इस बैठक में शामिल हो गया।
देखिए, Pakistan की सारी हेकड़ी निकल गई। ये जब से आर्टिकल 370 आया तब से वो बार बार कह रहे हैं कि भारत के साथ हमारा कोई रिश्ता नहीं। हिंदुस्तान की सरकार से ये सवाल पूछा गया, विदेश मंत्री, विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता ने साफ साफ कहा कि हमें SCO की अध्यक्षता मिली है तो किसी एक देश के बारे में बातचीत मत करो, हमने सबको इनविटेशन दे दिया, जिसको आना है वो आएंगे, जिसको नहीं आना है नहीं आएंगे, हमने अपना काम कर दिया। ये तो Pakistan की जिद थी। Pakistan बार बार ये कह रहा था कि जब तक आर्टिकल 370 हटेगा नहीं हम हिंदुस्तान के साथ कोई रिश्ता नहीं रखेंगे। भाई आपके साथ रिश्ता रखना चाहता भी कौन है?
ये मल्टीलैटरल फोरम है, इसलिए हम उसके उसकी अध्यक्षता कर रहे हैं, तो हम बाकायदा आपको इनवाइट कर रहे हैं। ये आपके ऊपर जब जनवरी में इस तरह की बातें हुई थी तो Pakistan की तरफ से कहा गया था कि हम मर जाएंगे लेकिन हिंदुस्तान नहीं जाएंगे, हिंदुस्तान के साथ कोई हम झुकेंगे नहीं। अभी स्थिति यूं हो गई है कि अभी कटोरे में कोई एक पैसा देने को तैयार नहीं इस भिखारी मुल्क को। दिक्कत यह है कि भारत के साथ बिजनेस रुक जाने से वहां छह सौ रुपये केजी टमाटर मिल रहा है, है? वहां पे तीन साढ़े तीन सौ केजी वहां पे आटा का भाव है। लोग वहां फूड राइट्स कर रहे हैं, पैसे नहीं हैं, सैलरी नहीं मिल रही, इंडस्ट्री भाग गई। ये Pakistan टूट के कगार पे है, सिविल वॉर वहां पे कभी भी शुरू हो सकता है। अब ऐसी स्थिति में वो कहते हैं ना कि जब भूखा नंगा मुल्क हेकड़ी जो है सुपर पावर न्यूक्लियर पावर है हम लोग, तो प्रधानमंत्री मोदी ने इनके जो न्यूक्लियर ब्लफ थे जितने सारे उसको तो एक्सपोज कर ही दिया। कश्मीर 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 का राग करते करते ये थक गए। कश्मीर को हम लोगों ने अपने जो हमारा था वो हमने ले भी लिया। अब तो सवाल पीओके के ऊपर उठ रहा है कि भाई कब भारत उसके ऊपर कब्जा करेगा। तो ऐसे में जो कहते हैं कि रेंगते हुए Pakistan आ रहा है, लेकिन अच्छी बात यह है कि सरकार ये कह रही है कि वो SCO मीटिंग में आएंगे, गोवा का आनंद लेंगे और वापस Pakistan जाएंगे। कोई भी किसी प्रकार का बायलैटरल टॉक Pakistan के साथ हिंदुस्तान करने को तैयार नहीं है।
जी बिल्कुल, SCO की बैठक भारत में होना जब तय हुई तो Pakistan ने इस पर ऐतराज जताया, लेकिन अब भारत के सामने घुटने टेकते हुए Pakistan के विदेश मंत्री बिलावल भुट्टो इस बैठक में हिस्सा लेने वाले हैं। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों पर हमारे साथ आपके विश्लेषण का बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में मेरे साथ आज इतना ही। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।